आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी संबंधित Adarsh adviser welfare trust society ने बुधवार को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को स्मरण पत्र देकर आश्वासन पर अमल करने की मांग की। हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस News Tv. जैसे कि आप जानते हैं कि आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का मामला इस वक्त बहुत उलझा हुआ है और इस मामले को सुलझाने के लिए सभी एडवाइज़र और पीड़ित निवेशक ओम बिरला से मुलाकात की थी। तो दोस्तों, अभी तक उस पर कोई उनकी प्रक्रिया नहीं हो पाई। एक आश्वासन दिया था, उस आश्वासन को फिर यहाँ पर याद दिलाया गया। पूरी खबर सुनाने से पहले दोस्तों, हमारी आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए तो अभी कभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज़ पहुँच सके सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं कि आज की बड़ी बड़ी खबर जो आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी हम आपके लिए लेकर आए हैं। ये एक संदेश न्यूज़ कोटा अखबार से है और ये खबर इसी हफ्ते की है। तो दोस्तों, ये खबर उन सब निवेशकों तक पहुंचाना चाहते हैं जो आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से पीड़ित हैं और उन्हें भी ये खबर देखकर कुछ मन में संघर्ष करने की इच्छा जागे, कुछ अपने हक को मांगने की इच्छा जागे। यही हमारा अपना पर्पस रहता है निवेशकों के लिए, ताकि निवेशक ज़्यादा से ज़्यादा संगठित हों, एकत्रित हों, जागरूक हों और अपने हक को मंत्री और संतरियों से मांगने की पहल करें। तो दोस्तों, ये खबर जो हम आपके लिए लेकर आए हैं ये कोटा से है। आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी संबंधित Adarsh adviser welfare state society ने बुधवार को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को स्मरण पत्र देकर आश्वासन पर अमल करने की मांग की। आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के adviser Mohan Murari Soni, C L Sharma एवं हरीश शर्मा ने बताया कि सरकार द्वारा इस विषय को गंभीरता से लेने की मांग की गई। इस बारे में शीघ्र ही बैठक बुलाकर आंदोलन की रूपरेखा तय की जाएगी। गत दिनों केंद्रीय वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर एवं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया को ज्ञापन देकर आदर्श कोऑपरेटिव के हजारों पीड़ितों के पक्ष में निर्णय करने का आग्रह किया था। सोसाइटी ने चेतावनी दी कि सरकार ने अतिशीघ्र निवेशकों को निवेशकों की फंसी रकम लौटाने की व्यवस्था नहीं की तो जनप्रतिनिधियों के घर के बाहर। जहाँ दोस्तों, गौर करने लायक बात है कि आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के पीड़ित निवेशक और एडवाइज़रों ने एक धौंस दी है और उन्होंने कहा है कि जनप्रतिनिधियों के घर के बाहर सत्याग्रह करना पड़ेगा। इस बारे में कोटा दक्षिण के विधायक संदीप शर्मा ने भी ज्ञापन उनके कार्यालय में दिया गया। आदर्श वेलफेयर सोसाइटी के मोहन मुरारी सोनी एवं नरेश विजय स्वर्गीय ने राजेश बिरला को भी ज्ञापन देकर सरकार से बात करने का अनुरोध किया है। पूर्व में सहकारिता मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भी आश्वासन दे चुके हैं कि सरकार पीड़ितों के पक्ष में है। तो दोस्तों, अभी आश्वासन के ही दौर चल रहे हैं और आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के पीड़ित निवेशक पल पल अपनी ज़िंदगी को किस तरीके से झेल रहे हैं, ये हम आपको दिखा चुके हैं कि एक निवेशक का साठ लाख रुपया इस आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में और एक गंभीर बीमारी के कारण वह अस्पताल में है, लेकिन उसके पास पैसों का अभाव होने के कारण बड़ा उसका लंबा इलाज नहीं हो सका, उसको महंगा ट्रीटमेंट नहीं मिल सका और उनके घर वालों का कहना है कि जीवन भर की कमाई हमारी आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में जुड़ी है और अगर हमारे पिताजी को कुछ हो गया तो हम भी जहर खा के मर जाएंगे। तो दोस्तों, ये हालात इस वक्त आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के पीड़ित निवेशकों के हैं और हमारा अपना पर्पस यही रहता है दोस्तों कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के अंदर जागरूकता है, जागरूकता आए और वो हम आप लोगों के सम्मुख रखें और आप लोगों को दिखाएं कि हर स्टेट में, हर राज्य में किस तरीके से आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के पीड़ित निवेशक, एडवाइज़र और कर्मचारी अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। तो दोस्तों, जागरूक रहिए, जागरूक रहकर अपने बैनर तले अपनी मांग रखिए और धरने प्रदर्शन कीजिए, तभी आपका कुछ उद्धार होगा। नहीं तो दोस्तों, इस मैटर को दो साल हो चुके हैं, लेकिन अभी कहीं से कहीं तक निवेशकों के हित में कोई अच्छा संदेश कहिए या कोई अच्छा सरकार की तरफ से कोई ऑर्डर नहीं हो पाया कि निवेशकों का पैसा कब तक और कितनी समय सीमा में उसे लौटाया जा सके। उसके लिए अभी तक कोई प्रयास यहाँ पर सरकार करती नज़र नहीं आ रही। लेकिन दोस्तों, एक बात तय है कि सरकार जितनी भी है सब आश्वासन बहुत अच्छे दे रही है, चाहे वो ओम प्रकाश बिरला हो, चाहे वो तोमर हो, चाहे वो कोई से भी मंत्री हो, वो अपनी तरफ से केवल आश्वासन दे रहे हैं। हकीकत यह है कि ये कंपनी इस वक्त जो है ईडी अधिकारियों, जो एक भ्रष्ट, ये कह सकते हैं कि एक भ्रष्टाचारी से लिप्त विभाग है, उसकी पकड़ में कंपनी है, लेकिन निवेशकों के हक के लिए कोई अभी तक ईडी की तरफ से ऐसी भारी कार्रवाई नहीं की गई जो निवेशकों का पैसा देना कोई सुचारू रूप से किया जा सके, कोई अच्छा समाधान निकाला जा सके। तो दोस्तों, ये आज की बड़ी न्यूज़ आपको आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की जो हम लेकर आए हैं, History न्यूज़ चैनल द्वारा आपको दी जा रही है। चैनल अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक लेटेस्ट वीडियो पहुँचे सबसे पहले आपके पास। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।